तो अवी माला कीचैन में कुछ बना रही है रसघुला बना रही है दिखा यहां डिकां कैसा है और अब शुबा के शाले पांच बजे पांच वी नहीं बजावत देख सकते हैं पांच वेशे AH CP जूप अच्छी खासी उख चुकी है अले लगता है मौश्रम साफ रहने वाला है इधर पेणों के पीछे सुलिदे भगवान अच्छी तरह से उख चुके हैं और इधर माला सुबह सुबह लग चुकी है कि तुम काम करने के लिए इनमें जाड़ी लगाई जाना यह जो लता है करेली का एक दो तीन चार और इधर है और ऐसे ही इसमें थोड़ थोड़ा जाड़ी लगाना पड़ता है ताकि वह जाड़ी अच्छा से यह सब को कवर करते तर यह उचाई पर फल सके यह बर्सात में खलेगा दोस्तों अभी मैं और माला जंगल की भूमने जा रहे हैं और शद्रिश लेगे कि धर के बगल में जंगल है दोस्तों अभी जंगल की और आये थे और माला को मिल गया है यह महुआ के प्यून का फल जिसे तेल हम लोग बनाते दोरहा के तेल बनाते हैं तो यह बहुत अच्छा और्गानिक होता है और जंगल में बहुत सारा गिरा अधर जिसना भी प्यान है उतर भी चुनेंगे हम लोग अलाकि कुछ लेक नहीं है हम लोग को जनकरे नहीं था तो यह क्या बोलते है इसको बोरा वगरा भी लेंगा है नहीं तो अभी अच्छा खसा चुन के हम लोग ले जाते हैं जितना डिक्कि में जा सकता है और उतना अधरी में बहला स्विक्ति में दोस्तों चारो और घने जंगल देख सकते हैं एक दम बिलकुल जंगल में एक म्यूजिक चलते रहता है आप पच्छियों के चारचाहाट को सुगे बहुत ही आनन्द आता है चुनने के बच्चारोर से अलग-अलग तरह की आवाज आती रती हैं अभी दोस्तों हम लोग जंगल से लोट चुके हैं मजा आया घूंगे क्या महगग जूरी की लाए खुड़ासा जाड़ी भी लाए थे लोग लताहों में देने के लिए और कल इतना सारा जूरी भी जमा किये हैं जो इधर आसपास में सुखा हुआ पेण है उससे गिरा था उसका काटन। लाएं क्योंकि इसको इसमें अभी आम रख रहे हैं और यह आम युकल आङ्द्र भान सकी गया थे तो इसको रख ज़ते हैं पकने के लिए कि दोस्तों अभी इसमें उसको घर्म करने के लिए उसकि गर्म होगा तो पखेगा इसमें हम लोग यह पुप्ति युद दोस्तों इसको अभी पैक करके रखेंगे अगले तीन दिनों के लिए तीन से चार दिनों के बाद पुरी तरह पक जाएगा और इसको रख रहते हैं अईसे इसमें छीज़ा पी आचार बना रही है मलावी लाई नमक और यह सब लेके आई दूसरे घर पर घर से और अभी बन हमारी मला विला आचार यह सब अचार बनने वाला है आम का 2 बन के होगा तैयार नहीं बदल ईगा लोगों का पिचार 3 आवार ले cela जोस्त ओवि माला की जर्म बना रहा ही किया बना रही दिखा ये तो अलबार इसा है पहली बार आज रस्कुला बना रहे हैं और ये पूरा बनके बड़ा बड़ा तयार हो रहा है रस्कुला कितना दिर के बाद खिला ये गामाला छे गंटा बाद खिलाएंगे चलते हैं कुछ काम करने के लिए क्या करना अभी दोस्तों अभी हम लोग घंस काटने के लिए जा रहा है और ये मौसम ठंधा था इसलिए ये जो है फिजूर नहीं पका है यह तो यह पुरा पक जाता नहीं है जैर गया हावा से जैर गया ललका लूंका कि माला उधर घंस काट रही है और बेटा भी लगा हुआ है दोस्तों अभी माला घंस उसकाट ली है और साम भी उचकार अभी हम लोग जा रहे हैं और बेटा इधर ये भी अपना काम कर चुका है जाई वेगर को भी लिए चलते हैं अब घर क्यों चलो चलो कहां उधर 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 कहां आप जिन बार चलते रहेगी है दोस्तों अभी रसकुला आ चुका है लेकिन ये पूरी तरह ठंडा नहीं है इस करण ये पिचक गया है तो खाने की इच्छा हो रही तो पहले हम लोग खाते हैं और कैसा बना है वो देखते हैं कर दोस्तों रसकुला के लिए लड़ाई हो रहा है इदर अगर पर रसकुला बना लेकिन पुरा तरह सक्सेस नहीं हुआ कुछ कमी रहा गया होगा अभी हम लोग को बनाने नहीं आता है दोस्तों आज के ब्लोग को यहीं समप्त करते हैं यह ब्लोग कैसा लगा आप कमेंट करके जुरू बताएंगे और जो चैनल पर नए है चैनल को कर लेंगे सुस्क्राइब उन्दे मातरम भारत माता की जैए बाई